नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम लोग Class 12 Hindi Core जिसका एग्जाम आज होने वाला है उसके मोस्ट वीवीआई वायरल एमसीक्यू प्रश्नों को देखने वाले हैं। और यहाँ पे मैं आपको जितना भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, अभी तक आप लोगों ने जितना भी पढ़ा और तो कुछ भी नहीं पढ़ा, उससे आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पर मैं आपको जितना भी क्वेश्चन करवा रहा हूँ इस सारा क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से कर लीजिए। आपके बोर्ड एग्जाम में अधिकतर क्वेश्चन आपको इसी वीडियो से देखने को मिलेगा। तो वीडियो पे आप लोग अंत तक बने रहें और चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपका Class 12 के प्रत्येक सब्जेक्ट की कंप्लीट तैयारी करवाई जा रही है। तो चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम लोग डिस्कस करते हुए चलते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले आपका एक पद्यांश दिया हुआ है, इस पद्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के चार तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है। देखिए यहाँ पे मैं आपको पद्यांश और गद्यांश ये नहीं करवा रहा हूँ, क्योंकि ये सब जो आपका पद्यांश और गद्यांश रहता है ये आपका एग्जाम में रिपीट नहीं करता है। जहाँ से आपके क्वेश्चन रिपीट करेंगे, जहाँ से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आएंगे, वहाँ से मैं आपको करवा रहा हूँ। ठीक है, ये पद्यांश और गद्यांश आप लोग खुद से एग्जाम में कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए क्वेश्चन आपका रिपीट होगा अभिव्यक्ति और माध्यम, जिसे हिंदी व्याकरण कहा जाता है, यहां से आपके क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट होंगे। ठीक है, तो देखिए आपका क्वेश्चन क्या है कि सरकारी पत्रों में संबोधन के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा, सरकारी पत्रों में संबोधन के लिए आपका महोदय अथवा महोदया शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि भारत में हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा माना जाता है। तो भारत में जो आपका हिंदी का प्रथम समाचार पत्र है ये आपका उदंत मार्तंड को माना जाता है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा उदंत मार्तंड। अगर पूछे कि भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा था, तो याद रखिएगा भारत का पहला समाचार पत्र ये था आपका बंगाल गजट। अगर हिंदी का पूछे कि हिंदी में आपका पहला समाचार पत्र कौन सा था, तो हिंदी में आपका उदंत मार्तंड था, और जो आपका बंगाल गजट था ये आपका इंग्लिश में था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि संचार क्रांति के फलस्वरूप किस प्रारूप का प्रयोग अब बंद हो गया है। तो संचार क्रांति के फलस्वरूप आपका रेडियोग्राफ का यहाँ पे प्रारूप ये जो आपका था ये बंद हो गया है। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि मुद्रित माध्यमों की सबसे बड़ी विशेषता है। तो मुद्रित माध्यमों की सबसे बड़ी विशेषता है उसका स्थायित्व। ऑप्शन नंबर क इसका करेक्ट आंसर होगा स्थायित्व। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि फीचर किस प्रकार की विधा मानी जाती है। तो जो आपका फीचर है बच्चों ये आपका विषय प्रधान विधा माना जाता है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा विषय प्रधान। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि संपादकीय किसके द्वारा लिखा जाता है। तो जो आपका संपादकीय ये संपादक के द्वारा लिखा जाता है।
ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा संपादक। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि रचनात्मक लेखन के लिए क्या अपेक्षित है। तो रचनात्मक लेखन के लिए क्या अपेक्षित होता है? तो ये आपका ज्ञानात्मक संवेदना भी अपेक्षित होता है और संवेदनात्मक ज्ञान भी, ठीक है, यानी कि ये दोनों। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ग, क और ख दोनों। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि रिपोर्ट का अर्थ है। तो रिपोर्ट का अर्थ क्या होता है? तो रिपोर्ट का अर्थ होता है घटना की ठीक ठाक सूचना होना, ठीक है, मतलब ठीक ठीक एकदम सच्चा सच्चा सूचना होना कोई भी घटना का, इसी को रिपोर्ट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि किसी बड़ी खबर का कम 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 से कम शब्दों में दर्शकों तक तत्काल पहुंचाना क्या कहलाता है? तो इसे ब्रेकिंग न्यूज कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर होगा ब्रेकिंग न्यूज। आप लोगों ने न्यूज चैनल में देखा होगा ना, नीचे लिखा रहता है कम से कम शब्दों में कोई भी आपका घटना कहीं पे घटा, जैसे मुख्यमंत्री ने इस्तीफा दिया तो ब्रेकिंग न्यूज, हेमंत सोरेन ने इस्तीफा दिया, इस तरह से आता है नीचे, उसी को आपका ब्रेकिंग न्यूज कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है कि जनसंचार का मुख्य कार्य क्या है? तो जनसंचार का मुख्य कार्य सूचना का संग्रह एवं प्रचार करना, सूचना का विश्लेषण करना और ज्ञान के स्तर में वृद्धि करना, ये सभी आपका जनसंचार का प्रमुख कार्य है। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा। अब जो आपका क्वेश्चन शुरू हो रहा है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये सारा क्वेश्चन आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये भी ध्यान देना था, अभिव्यक्ति के माध्यम से ही आपको ध्यान देना था, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आपका क्या है, ये जो आपका पद्यांश दिया हुआ है ये आपका किताब का पद्यांश है, ठीक है। इसको आपको पढ़ना है और उन्नीस से लेकर के बाईस तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा कि नील जल में या किसकी गोर झिलमिली दे जैसे हिल रही हो और जादू टूटता है, इस इस उषा का अब सूर्योदय हो रहा है, ठीक है। तो ये, ये आपका किताब का ही है। चलिए इसके क्वेश्चन आंसर को हम लोग देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या आपका कि प्रस्तुत पंक्तियां किस कविता से ली गई है। तो जो आपका प्रस्तुत पंक्तियां हैं बच्चों ये आपका उषा से लिया गया है। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर होगा उषा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि नीले जल में गोर देह में झिलमिलाने द्वारा कौन सा दृश्य चित्रित किया गया है। तो यहाँ पे आपका कौन सा दृश्य चित्रित किया गया है? तो यहाँ पे तारों की चमक के झिलमिलाने का दृश्य यहाँ पे आपका चित्रित किया गया है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि नील जल में जल के उपनाम द्वारा कवि किसका चित्रण करना चाहता है? तो इसके माध्यम से कवि आपका नीले आकाश का चित्रण करना चाहता है। ऑप्शन नंबर ख इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि उषा के जादू का क्या तात्पर्य है? तो उषा के जादू का तात्पर्य आपका हो जाएगा प्रातःकालीन वातावरण का सौंदर्य। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि कवि द्वारा, ठीक है, कवि द्वारा भाषा को तोड़ने और मरोड़ने का क्या दुष्परिणाम हुआ? तो कवि द्वारा भाषा को तोड़ने और मरोड़ने का दुष्परिणाम ये हुआ कि जो भाषा बोला जा रहा था ये आपका कथ्य क्या हो गया, आपका जटिल हो गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका देखिए क्या है कि बादल निर्भय विलाप क्यों मचा रहे हैं? तो बादल निर्भय विलाप लोगों का निर्मम शोषण देख करके मचा रहे हैं।
ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर होगा लोगों का निर्मम शोषण देखकर। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि पेट पूर्ति के लिए किस किस वर्ग के लोग मारे मारे फिरते हैं? तो पेट पूर्ति के लिए मेहनत कश मजदूर लोग, साथ ही साथ व्यापारी लोग और आपका जो भिखारी वर्ग के लोग होते हैं, यानी कि ये सभी वर्ग के लोग आपका पेट पूर्ति के लिए मारे मारे फिरते हैं। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा ये सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्या दिया गया है कि बालक के द्वारा चांद मांगने पर, मांगने की जिद पर माँ उसे क्या देकर बहलाती है? तो माँ उसे दर्पण देकर बहलाती है। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर होगा दर्पण। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपका कि छोटा मेरा खेत शीर्षक कविता में कवि को कौन सी फसल प्राप्त होती है? तो इस कविता में कवि को यहाँ पे कविता फसल प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा कविता। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे आपका एक गद्यांश दिया हुआ है। ये जो गद्यांश है आपका आपकी किताब में जो कहानी वाला चैप्टर है उसी से लिया गया है, ठीक है। और इसको आपको पढ़ना है और जो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस से लेकर के इकतीस तक के उत्तर को देना है। तो पढ़ना चाहते हो तो आप लोग पढ़ सकते हैं, नहीं तो इसके डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर मैं यहाँ पे आपको करवा रहा हूँ। तो देखिए ये जो आपका गद्यांश लिया गया है ये आपका काले मेघा पानी दे उस चैप्टर से लिया गया है और इसके लेखक कौन है? तो आप रखिएगा इसके लेखक आपका धर्मवीर भारती हैं, ठीक है। तो वही है यहाँ पे कि प्रस्तुत पाठ के लेखक का क्या नाम है, तो याद रखिएगा इसके नाम है आपका धर्मवीर भारती। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि कौन सी बात लेखक के मन पर जयों की तयों दर्ज है? तो कौन सी बात? तो वो भ्रष्टाचार की बात। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा भ्रष्टाचार की बात। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि भ्रष्टाचार के बारे में मनुष्यों का आचरण कैसा है? तो भ्रष्टाचार के बारे में चटकारे लेकर के बातें करना इस प्रकार का मनुष्यों का आचरण है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि लेखक को देश के संदर्भ में कौन सी बात कचोटती है? तो लेखक को यहाँ पे देश के संदर्भ में आपका लोगों की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, ये बात यहाँ पे कचोटती है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा इकतीस का कर, ठीक है, लोगों की बड़ी बड़ी बातें करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका क्या है कि लोगों ने लड़कों की टोली को क्या नाम दिया था? तो लोगों ने लड़कों की टोली को मेढक मंडली नाम दिया था। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर होगा मेढक मंडली। और यहाँ पे आपका इंद्र सेना, इंद्र सेना लड़का लोग खूब अपने आप को कहते थे, ठीक है, इंद्र सेना लड़का लोग अपने आप को कहते थे, लेकिन लड़कों की जो टोली थी ये लोगों ने क्या नाम दिया था, ठीक है, तो लोगों ने मेढक मंडली नाम दिया था, कंफ्यूज नहीं करना है। ऑप्शन नंबर ग इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि पहलवान की ढोलक शीर्षक कहानी में शेर का बच्चा किसे कहा गया है? तो यहाँ पे शेर का बच्चा काला खा को कहा गया है। ऑप्शन नंबर घ इसका करेक्ट आंसर होगा काला खा। अगला क्वेश्चन क्या है कि साफिया पाकिस्तान से भारत लेकर क्या जाना चाहती है? तो आपका नमक लेकर के जाना चाहती है, लाहौरी नमक। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा नमक। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि जाति प्रथा में लेखक ने क्या दोष देखा है? तो जाति प्रथा में यहाँ पे लेखक ने जन्म से ही पेशा का तय होना, ऐसा दोष देखा है। ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि लेखक ने शिशिर को कालजयी अवधूत की तरह क्यों माना है? तो लेखक ने यहाँ पे आपका जो शिरीष का फूल है, ठीक है, इसको आप जो शिरीष का पेड़ है उसको कालजयी अवधूत की तरह इसलिए माना है क्योंकि यह सुख दुख में समान रहता है, साथ ही साथ लू के भीषण भीषण समय में भी परास्त नहीं होता है और सदा सरस बना रहता है। ये तीनों कारण है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का उपयुक्त सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि सिल्वर वेडिंग के असुधर पंत की विवाह की कौन सी गांठ वर्षगांठ मनाई जा रही है? तो यहाँ पे 25 साल पूरा हुआ है, यानी कि 25वीं वर्षगांठ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा 25वीं वर्षगांठ। अगला क्वेश्चन क्या है कि जूझ कहानी में किसका चित्रण है? तो जूझ कहानी में एक आपका संघर्षशील किशोर का चित्रण है। जूझ का मतलब ही होता है संघर्ष, ठीक है। तो इसमें आपका देखिए संघर्ष के दिखाया गया है आपका आनंदा के संघर्ष के बारे में कि किस प्रकार से उसके पिताजी उसे स्कूल नहीं जाने देते हैं, किस प्रकार से वह संघर्ष करके स्कूल जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर का इसका करेक्ट आंसर होगा संघर्षशील किशोर। अगला क्वेश्चन क्या है कि सिंधु घाटी की सभ्यता को जल संस्कृति क्यों कहा गया है? तो इसलिए इसे जल संस्कृति कहा गया है क्योंकि यह जो पानी निकास की थी, जो व्यवस्था थी, ये बहुत ही सुंदर था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर का पानी निकास की सुंदर व्यवस्था के कारण। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि एन फ्रैंक ने अपनी डायरी में किसे संबोधित किया है? तो यहाँ पे अपनी डायरी में उन्होंने गुड़िया को संबोधित किया और गुड़िया का नाम क्या था? किट्टी था, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है बच्चों कि पत्राचार किसकी अभिव्यक्ति का सरल तरीका है? तो पत्राचार विचारों की अभिव्यक्ति का सरल तरीका है, सरल माध्यम है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा विचारों का। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि औपचारिक पत्र में सर्वप्रथम क्या लिखा जाता है? तो औपचारिक पत्र में पत्र भेजने वाले का पता सर्वप्रथम लिखा जाता है, यानी कि सबसे पहले जो पत्र भेज रहा है उसी का पता लिखा जाता है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा पत्र भेजने वाले का पता। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि मुद्रित माध्यमों की सबसे बड़ी विशेषता है। तो मुद्रित मुद्रित माध्यमों की यानी कि जो प्रिंट मीडिया है इसकी सबसे बड़ी विशेषता है अस्थायित्व। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा अस्थायित्व। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि जनसंचार का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो देखिए जनसंचार का प्रमुख उद्देश्य आपका जिज्ञासाओं का समाधान भी है, सूचनाओं का परस्पर बांटना भी है और विचारों की अभिव्यक्ति है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार होगा इनमें से सभी। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि रिमाइंडर को हिंदी में क्या कहते हैं? तो रिमाइंडर को हिंदी में आपका अनुस्मारक अनुस्मारक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा अनुस्मारक। उसके बाद देखिए आगे बढ़ने पर आपका देखिए चौदह नंबर का क्वेश्चन क्या है कि संचार शब्द की उत्पत्ति चर शब्द से हुई है, चर का अर्थ है। तो देखिए जो संचार शब्द की उत्पत्ति है ये आपका चर शब्द से हुआ है और चर का अर्थ क्या होता है? तो चर का अर्थ होता है एक स्थान से दूसरे स्थान में जाना अथवा चलना। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा चलना। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि फीचर लेखन में किसके कितने आयाम होते हैं? तो फीचर लेखन में आपका तीन आयाम होता है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन। तो याद रखिएगा फीचर लेखन में कितने आयाम होते हैं, तीन आयाम होते हैं। उसके बाद देखिए आगे बढ़ने पर देखिए आपका सोलह नंबर का क्वेश्चन क्या है कि प्रार्थना पत्र में आपका विश्वासी लिखने के बाद किसका हस्ताक्षर होता है? तो देखिए कोई भी आप लोग फॉर्मल लेटर को लिखते हैं अथवा प्रिंसिपल के पास लिखते हैं अथवा कोई भी अधिकारी के पास, ठीक है। तो देखिए नीचे में लिखते हैं आपका विश्वासी अथवा आपका भवदीय। उसके बाद किसका हस्ताक्षर होता है? तो जो उस पत्र को लिख रहा है उसका हस्ताक्षर होता है, यानी कि प्रेषक का। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक प्रेषक का। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि संपादक को उसके विविध कार्यों में कौन सहायता पहुंचाता है? तो संपादक को जो उसका विविध कार्य होता है, विभिन्न प्रकार के कार्य होता है, उसमें संयुक्त संपादक सहायता पहुंचाता है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा संयुक्त संपादक। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि वर्तमान पत्रकारिता का स्वरूप क्या है? तो वर्तमान पत्रकारिता का स्वरूप अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा अंतर्राष्ट्रीय। उसके बाद आगे पढ़ने पर देखिए आपका यहाँ पे क्या है, अब आपका ग्रुप सी यानी कि जो आपका पाठ्य पुस्तक है उसका क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपका एक पद्यांश दिया हुआ है और इस पद्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर 19 से लेकर के 22 तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है। और ये जो पद्यांश है बच्चों आपके किताब में जो कविता है उसी कविता से लिया गया है, तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके जो क्वेश्चन दिए गए हैं उस पर हम लोग डायरेक्ट चलते हैं। तो देखिए बच्चों पहला क्वेश्चन इसका यानी कि क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका क्या है कि उपरोक्त काव्यांश में किसके सौंदर्य का वर्णन किया गया है। तो ये जो आपका काव्यांश है इसमें आपका संध्याकालीन प्रकृति का यहाँ पे सौंदर्य का वर्णन किया गया है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा संध्याकालीन प्रकृति का, यानी कि जो आपका शाम शाम का टाइम है उसके प्रकृति का यहाँ पे सौंदर्य का वर्णन किया गया है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि इन पंक्तियों में कवि ने किस पक्षी का चित्रण किया है। तो इन पंक्तियों में यहाँ पे कवि ने बगुला पक्षी का चित्रण किया है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा बगुला। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपका क्या है कि होले होले में कौन सा अलंकार है। तो ये जो वर्ड है आपका होले होले, यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे आपका पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि नभ में छाए बादलों की रंगत कैसी है। तो नभ में छाए बादलों की जो रंगत है बच्चों, तो बाईस का जो करेक्ट आंसर होगा सफेद। कैसा है? सफेद, यानी कि सफेद रंगत है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा सफेद। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि भाषा को घुमाने फिराने से बात कैसी हो जाती है। तो भाषा को घुमाने फिराने से बाद पेचीदा हो जाता है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा पेचीदा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि कमरे में बंद अपाहिज कविता में कौन किसका साक्षात्कार ले रहा है, यानी कि यहाँ पे जो आपका कविता है कमरे में बंद अपाहिज, इस कविता में आपका कौन किसका साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू ले रहा है। तो यहाँ पे आपका एक पत्रकार जो है, जो आपका एक विकलांग व्यक्ति है, अपाहिज व्यक्ति है, उससे इंटरव्यू ले रहा है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे आपका पत्रकार एक विकलांग का इंटरव्यू ले रहा है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि सहर्ष स्वीकारा का है शाब्दिक अर्थ है, यानी कि जो आपका सहर्ष स्वीकारा है तो इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो इसका शाब्दिक अर्थ होता है खुशी के साथ, यानी कि जीवन में कुछ भी आए खुशी के साथ सारा कुछ आपका स्वीकार है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि कवि कवि कविता की तुलना किससे कर रहा है, तो कवि कविता की तुलना यहाँ पे आपका कर रहा है चिड़िया से। किससे? चिड़िया से कर रहा है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा चिड़िया से। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि पतंग उड़ाने वाले बच्चे दिशाओं को किसके समान बजाते हैं, तो यहाँ पे आपका पतंग उड़ाने वाले बच्चे दिशाओं को मृदंग के समान बजाते हैं। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा मृदंग के समान। उसके बाद देखिए अब यहाँ पे आपका एक गद्यांश दिया हुआ है और ये जो गद्यांश है बच्चों आपके किताब में जो आपका कहानी सेक्शन है उसी से लिया गया है और इसको पढ़ करके क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस से लेकर के इकतीस तक के प्रश्नों के उत्तर आपको देना है। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे जितना भी क्वेश्चन है बच्चों, जितना क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ धार एकदम आसानी से सारा क्वेश्चन को आप लोग याद करिए, किसी भी तरह से आप लोग याद करना है क्वेश्चन को, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इससे आपके बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिए। चलिए इसके क्वेश्चन को देखते हैं कि प्रस्तुत पाठ के लेखक कौन है। तो देखिए ये जो आपका यहाँ पे ये जो आपका गद्यांश है, इस गद्यांश किससे लिया गया है, तो ये आपका जो चैप्टर है नमक, ठीक है, उससे लिया गया है। और नमक चैप्टर का लेखक कौन है, तो इसके लेखक है आपका रजिया सज्जाद जहीर। कौन है? रजिया सज्जाद जहीर है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि प्रस्तुत पाठ में किस देश के विभाजन से उपजे दर्द दर्द को अंकित किया गया है। तो इस चैप्टर को आप लोग पढ़िएगा, आप लोगों ने पढ़ा होगा नमक चैप्टर, तो आपको पता चलेगा कि इसमें विभाजन किया, यानी कि जो भारत पाकिस्तान का उन्नीस सौ सैंतालीस में विभाजन हो जाता है उसके दर्द को यहाँ पे बयां किया गया है, यानी कि उसके दर्द को अंकित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, भारत पाक पाक विभाजन। पाक का मतलब हुआ पाकिस्तान, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि साफिया को झीरी झीरी सी क्यों आई, तो साफिया को झीरी झीरी से इसलिए आई क्योंकि आपका इसका जो करेक्ट आंसर होगा पकड़े जाने के डर से, मतलब कि वो क्या कर रही थी, वो लाहौर से यहाँ पे आपका एक नमक का पुड़िया लाती है, ठीक है, तो इसके डर से उसे आपका झीरी झीरी आई, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा पकड़े जाने के डर से। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि मोहब्बत का तोहफा क्या था, तो मोहब्बत का तोहफा कीनू फल था। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा कीनू। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि भक्तिन किसकी बेटी थी, तो भक्तिन आपका एक गोपालक की बेटी थी। ऑप्शन नंबर तीन दो इसका करेक्ट आंसर होगा गोपालक की। और याद रखिएगा ये जो आपका भक्तिन है, भक्तिन की टोटल कितनी बेटियां थी? तो भक्तिन की टोटल आपका तीन बेटियां थी। भक्तिन की शादी कितने वर्ष की उम्र में होता है? तो भक्तिन की शादी आपका पांच वर्ष की उम्र में होता है। इसे गोना कब दिया जाता है? तो इसे गोना आपका नौ वर्ष में दिया जाता है, यानी कि पांच वर्ष में शादी होता है और नौ वर्ष में ससुराल भेजा जाता है। और इसके पति की मृत्यु कब होता है? तो जब भक्तिन उनतीस वर्ष की थी तब इसके पति का मृत्यु होता है। इसे भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि बाजार में किसका जादू है? तो बाजार में रूप का जादू है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा रूप का। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि चांद सिंह पहलवान के गुरु का क्या नाम था? तो चांद सिंह के पहलवान जो थे उसके गुरु का मतलब चांद सिंह जो आपका पहलवान था उसके गुरु का नाम आपका बादल सिंह था। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये जो चांद सिंह पहलवान था ये कहाँ का रहने वाला था? तो ये आपका पंजाब का रहने वाला था। और इसी चांद सिंह जो आपका पहलवान है इसको किसने हराया था? तो लुट्टन सिंह ने हराया था। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि चार्ली चैपलिन ने अपनी फिल्मों में किन दो रसों का मिश्रण किया है? तो यहाँ पे उन्होंने आपका एक करुणा रस और हास्य रस का मिश्रण किया अपने फिल्मों में। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि काले मेघा पानी दे मैं लड़कों की टोली अपने आप को क्या कहकर बुलाती है। देखिए यहाँ पे आपका सारा बच्चे इस क्वेश्चन में फंसेंगे, ठीक है। जो अच्छा डिटेल से चैप्टर को पढ़ेंगे वही इस क्वेश्चन को बना सकते हैं, नहीं तो लग रहा तो होगा शुरू में आपको कि ये क्वेश्चन कितना आसान है सर। अब यहाँ पे कुछ बच्चे बोलेंगे मेढक मंडली, ठीक है। नहीं बच्चों देखिए जो ये जो आपका लड़कों की टोली थी ये अपने आप को ये इंद्र सेना कहता था, ठीक है। जैसे कि मैं मेरा मैं अपने आप को क्या कहता हूँ, मान लीजिए मैं अपने आप को हरेंद्र कहता हूँ, लेकिन आप लोग क्या कहते हैं, आप लोग सर मुझे कहते हैं, ठीक है। उसी प्रकार से जो ये आपका बच्चों की लड़कों की जो टोली थी इसे गांव वाले कहते थे मेढक मंडली, लेकिन ये अपने आप को इंद्र सेना कहते थे। तो वही क्वेश्चन ने पूछा है कि अपने आप को क्या कहकर बुलाती थी, तो ये अपने आप को इंद्र सेना कह करके बुलाती थी और ये गांव वाले इसे मेढक मंडली कहते थे। ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज अब नहीं होइएगा ना बच्चों, ठीक है। कमेंट करिए फटाक से बोल दीजिए कि आप कंफ्यूज नहीं होंगे। और आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है बच्चों तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए, ठीक है, कैसा आपको वीडियो लगा। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर लीजिए और इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपका अभी Hindi Core का और भी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो है उसे मैं यहाँ पे आपको अपलोड करने वाला हूँ। और यही सब जो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ इसी से क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। और हाँ, व्हाट्सएप ग्रुप आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि देखिए बच्चों बहुत सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाता है, ठीक है। तो वहां पे क्या करता हूं मैं, आपका बहुत सारे वीडियो का लिंक वहां पे आपका व्हाट्सएप ग्रुप में भेज देता हूं, जिससे वीडियो बच्चों को पता चल जाता है कि हाँ सर ने वीडियो अपलोड कर दिया है। तो व्हाट्सएप ग्रुप को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आपका देखिए क्या है कि काले मेघा पानी दे में लड़कों की टोली, तो ये क्वेश्चन आपका हो गया जो आपका चैप्टर इसमें मेघा, इसमें क्या कहते हैं, इंद्र सेना कहते हैं और गांव वाले इसे मेढक मंडली कहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है कि सिल्वर वेंडिंग के असोदर पंत किस पद पर थे? तो सिल्वर वेंडिंग के जो आपका असोदर पंत है ये आपका सेक्शन ऑफिसर के पद पर थे। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि झूझ शीर्षक कहानी के लेखक किससे डरता था। पहले ये बताइए कि जो झूझ आपका चैप्टर है इसके लेखक का नाम क्या है। तो आप लोग नहीं जानते तो याद रख सकते हैं, इसके लेखक का नाम आपका आनंद यादव है। और ये किससे डरते थे? तो अपने पिताजी से डरते थे। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि मोहन मोहनजोदड़ो हड़प्पा से प्राप्त हुई नर्तकी की मूर्ति किस राष्ट्रीय संग्रहालय में रखी हुई है? तो ये आपका दिल्ली राष्ट्रीय संग्रहालय में रखा गया है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, दिल्ली संग्रहालय में। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि डायरी की पन्ने की लेखिका एन ए फ्रैंक ने किसे संबोधित कर डायरी लिखी है। पहली बात तो ये आपको याद रखना है कि डायरी के पन्ने किसने लिखा है, एन फ्रैंक ने लिखा है। और यहाँ पे जो डायरी के जो लिख रहे हैं तो एन फ्रैंक किसको संबोधित करके लिख रहा है, तो एक आपका होता है गुड़िया। गुड़िया का नाम क्या रहता है, किट्टी, ठीक है। मतलब जिस तरह से अरे मूर्ति मूर्ति टाइप का गुड़िया, ठीक है, उसी को यहाँ पे संबोधित करके लिखती है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। ये क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि टीवी किस प्रकार का जनसंचार माध्यम है। तो देखिए टीवी को क्या करते हैं हम लोग, देख भी देखते भी हैं, यानी कि दृश्य माध्यम भी हुआ, और उससे जो आवाज निकलता है उसको हम लोग सुनते भी हैं, यानी कि आपका क्या है, दृश्य और श्रव्य दोनों प्रकार के माध्यम है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर पूछे कि रेडियो, क्या रेडियो आपका किस प्रकार का माध्यम है, तो याद रखिएगा रेडियो आपका ये आपका सिर्फ श्रव्य माध्यम है। रेडियो को क्या करते हैं, सिर्फ हम लोग सुनते हैं, ठीक है, तो इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि रचनात्मक यद्यपि प्रकृति प्रदत्त तथापि इसे किससे पोषित किया जा सकता है, तो इससे आपका प्रशिक्षण के द्वारा भी पोषित किया जा सकता है और शिक्षा के द्वारा भी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, एक एवं दो दोनों के द्वारा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि फीचर में तथ्यों की प्रस्तुति का ढंग होता है। तो फीचर में जो तथ्यों की प्रस्तुति का ढंग होता है बच्चों, ये आपका मनोरंजक होता है, यानी कि चुटकुला टाइप का, ठीक है, मनोरंजन टाइप का। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा मनोरंजक। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि निम्न में से पत्राचार का कौन सा प्रकार है। तो पत्राचार का कौन सा प्रकार है, तो आपका व्यावसायिक पत्राचार भी होता है, ठीक है, सरकारी पत्राचार भी होता है, और आपका पारिवारिक पत्राचार भी होता है जो भाई बहन के पास हम लोग लिखबे करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार, इनमें से सभी। याद रखिएगा पत्राचार के कौन कौन से प्रकार हो जाएंगे आपका, व्यावसायिक पत्राचार, सरकारी और पारिवारिक, ये तीनों हो जाएगा, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आप देखिए आपका क्या है कि मंत्री, प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति द्वारा लिखी गई टिप्पणी को क्या कहते हैं, तो इसे आपका मिनट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा मिनट। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि जनसंचार का प्रमुख उद्देश्य क्या है। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन कितना बार मैंने आपको करवाया हुआ है, देखिए, ठीक है। जनसंचार का प्रमुख उद्देश्य क्या है, जिज्ञासाओं का समाधान भी है, सूचनाओं का परस्पर बांटना भी है, और आपका विचारों की अभिव्यक्ति है, यानी कि ये तीनों आपका जनसंचार का प्रमुख आपका क्या है, कह सकते हैं उद्देश्य है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चालीस का करेक्ट आंसर होगा इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि सूचनाओं का संकलन कर संपादक तक पहुंचने पहुंचाने की जिम्मेवारी किसकी होती है, ठीक है। तो देखिए कोई भी सूचना है मार्केट से हम लोग संकलन करते हैं, मतलब हम लोग नहीं करते, जो रिपोर्टर सब होता है, संवाददाता सब होता है, सब पत्रकार होता है, ये करता है। मतलब कहीं पे कुछ घटना हुआ, कहीं पे कोई नेता आकर के भाषण दिया, तो उसको वहाँ पे क्या करते हैं, उसके भाषण को, उसके कहीं पे घटना हुआ, उसके सूचनाओं को नोट डाउन करके ये संपादक तक कौन पहुंचाता है, तो पत्रकार, संवाददाता, जिसे रिपोर्टर कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर चालीस का करेक्ट आंसर होगा पत्रकार।
अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि समाचार लेखन की शैली कौन सी है? तो समाचार लेखन की शैली आपका उल्टा पिरामिड शैली है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा उल्टा पिरामिड शैली। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि प्रत्यक्ष संवाद के बजाय किसी तकनीकी या आंतरिक माध्यम के द्वारा समाज के एक विशाल वर्ग से संवाद कायम करना कहलाता है। तो जब देखिए कोई भी प्रत्यक्ष संवाद के बजाय किसी भी तकनीकी, मोबाइल, टीवी के या कोई भी आंतरिक माध्यम के द्वारा समाज के एक विशाल वर्ग से संवाद कायम करने को इसी को आपका जनसंचार कहा जाता है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा जनसंचार। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है कि मीडिया का इस समय सबसे सशक्त माध्यम क्या है? तो मीडिया का सबसे सशक्त माध्यम अभी वर्तमान में आपका सोशल मीडिया है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा सोशल मीडिया। अगला क्वेश्चन देखिए, अब यहाँ से आपका पाठ्य पुस्तक यानी कि जो आपकी किताब है, किताब का क्वेश्चन शुरू होता है। और सबसे पहले यहाँ पे आपका एक क्या दिया हुआ है, एक आपका पद्यांश दिया हुआ है। और ये जो पद्यांश है बच्चों आपकी किताब में जो कविता है उसी से लिया गया है, ठीक है। और इस पद्यांश को पढ़ करके आपको क्वेश्चन नंबर उन्नीस से लेकर के बाईस तक के प्रश्नों को उत्तर को देना है, ठीक है। तो इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा कि जाने क्या रिश्ता है, जाने क्या नाता है, जितना भी उड़ेलता हूँ भर भर फिर आता है, दिल में क्या झरना है, मीठे पानी का सोता है, भीतर वह ऊपर तुम मुस्क, मुस्कुराता चांद जो धरती पर रात भर, मुझ पर तो तुम्हारा ही खिलता हुआ चेहरा है, ठीक है। तो ये जो आपका प्रस्तुत पंक्तियां हैं बच्चों, इसके रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता आपका गजानन्द माधव मुक्तिबोध है। कौन है? गजानन्द माधव मुक्तिबोध है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि कवि के हृदय में कैसे पानी का झरना है? तो कवि के हृदय में कैसे पानी का झरना है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, मीठे पानी की सोता, ठीक है, यानी कि मीठे पानी की झरना का स्रोत है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि धरती के धरती के ऊपर कौन मुस्कुराता है? तो धरती के ऊपर आपका चांद मुस्कुराता है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा चांद। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि कवि के हृदय में किसके प्रति प्रेम भरा है? तो कवि के हृदय में अपना अपने प्रिय के प्रति, ठीक है, जिसे वो प्यार करता है उसके प्रति प्रेम भरा हुआ है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा प्रिय के प्रति। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि शारीरिक रूप से दुर्बल और पीड़ाग्रस्त कौन है? तो शारीरिक रूप से दुर्बल और पीड़ाग्रस्त आपका विकलांग है। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा विकलांग। ये विकलांग विकलांग वाला चैप्टर आप लोगों को पढ़ाए हुए हैं, देखे होंगे ना आप लोग, जो कैमरे में बंद अपाहिज, ठीक है, कि किस प्रकार से उसका साक्षात्कार लिया जाता है, इंटरव्यू लिया जाता है, उसी चीज़ का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि परिमल, अनामिका, गीतिका, नए पत्ते, अनिमा, बेला, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता कविता संग्रह है। तो ये जो कविता संग्रह है आपका ये किसका है? तो ये आपका सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का। किसका है? याद रखिएगा ये सारा कविता संग्रह किसका है? तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन निराला। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है बच्चों कि किस वर्ग के बच्चे हर प्रकार के दुखों को सहन करने की शक्ति रखते हैं। तो कौन से वर्ग के बच्चे आपका हर प्रकार के दुखों की आपका शक्ति सहन करने की शक्ति रखते हैं? तो ये आपका शोषित वर्ग, ठीक है। अमीर व्यक्ति क्या रहेगा, क्या दुख नहीं है, उसको दुख नहीं होता है, शोषित वर्ग, ठीक है, गरीब व्यक्ति। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि माँ किसके घरौंदों में दिया जलाती है? तो माँ किसके घरौंदों में दिया जलाती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो जाएगा, बच्चों के घरौंदों में, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि माँ बच्चों को किस प्रकार कपड़े पहनाती है? तो याद रखिएगा माँ बच्चों को घुटने में लेकर के कपड़े पहनाती है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अब यहाँ से देखिए आपका गद्यांश दिया हुआ है, आपकी किताब का ही गद्यांश है, इसको पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस से लेकर के इकतीस तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है। देखिए क्वेश्चन क्या है कि प्रस्तुत पंक्तियां किस पाठ से ली गई है, तो इस पंक्ति को आप लोग पढ़िएगा। तो देखिए यहाँ पे आपका रात्रि की विभाषिका को सिर्फ पहलवान की ढोलक की ललकार कर ललकार कर चुनौती देती रहती थी। तो ये जो चैप्टर है आपका पहलवान की ढोलक, किसका? पहलवान की ढोलक चैप्टर से लिया गया है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। फटाक से आप लोग बताइए कि पहलवान के ढोलक चैप्टर का लेखक कौन है, फटाक से बताइए, बहुत बार पढ़ा चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि रात्रि की विभाषिका को कौन चुनौती दे रहा है? तो ये पहलवान की ढोलक चुनौती दे रहा है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा, पहलवान की ढोलक। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि पहलवान कितनी देर तक ढोलक बजाता था? तो पहलवान आपका एक संध्या से सुबह तक, यानी कि शाम से लेकर के आपका सुबह तक ढोलक बजाता था। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा, संध्या से सुबह तक, यानी कि पूरा रात भर। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि ढोलक की आवाज़ किसके भीतर संजीवनी शक्ति का संचार करती थी? तो ये किसके भीतर? तो गांव के लोगों के भीतर, मतलब सारा गांव में पूरा मलेरिया हैजा फैल जाता है, ठीक है। ये चैप्टर आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, मलेरिया हैजा फैल जाता है। एक यहाँ मरा तो मलेरिया, देखिए पहले ये समझिए कि मलेरिया हैजा का पहले इलाज आपका नहीं होता था, ठीक है, बहुत ही कम इलाज होता था, पुराना जमाना है। अब तो मलेरिया होने से आदमी मरबो नहीं करता है, तखन तो तुरंत तुरंत मर जाता था, मतलब दवाई का खोज नहीं ना हुआ था बाबू, तो इस कारण से तो वहाँ पे मतलब रोज एक दो आदमी मर रहा था। लेकिन ढोलक जो आपका पहलवान सिंह था, ये आपका ढोलक बजा रहा था लुटन सिंह, ठीक है, तो ये ढोलक की वजह से ये जो गाँव के लोग थे इसके भीतर संजीवनी का काम करता था, मतलब दिलासा एक तरह से देता था, ठीक है, सारा शांत था, एक ढोलक बजाता था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए कि निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो पहला कथन क्या है कि जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख व प्रत्यक्ष कारण है, तो यही कथन आपका सही है, ठीक है। जाति प्रथा के कारण एक बेरोजगारी आपका चरम सीमा पर पहुंच गई है भारत में। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पहलवान लुट्टन सिंह के कितने बेटे थे? तो पहलवान लुट्टन सिंह के दो बेटे थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि लेखक किसके पूजा पाठ में सहयोग करता है? तो ये आपका अपने जीजी के पूजा पाठ में सहयोग करता है, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि पैसा खर्च करने का मुख्य स्थान क्या होता है? तो पैसा कहाँ खर्च करेंगे भाई? बाजार में, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि महादेवी वर्मा किस युग की कवित्री मानी जाती है? तो महादेवी वर्मा आपका छायावादी युग की कवित्री मानी जाती है, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा, छायावादी युग। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है बच्चों कि असोदर बाबू के बड़े लड़के का क्या नाम था? तो याद रखिएगा असोदर बाबू के टोटल कितने लड़के थे? तो टोटल आपका तीन लड़का था। बड़ा लड़का का नाम क्या था? भूषण था। और दूसरा लड़का क्या करता था? दूसरा लड़का आपका आईएएस की तैयारी करता था, ठीक है। और तीसरा लड़का क्या करता था? तीसरा लड़का आपका अमेरिका में पढ़ाई कर रहा था स्कॉलरशिप के तौर पर। और पहला लड़का जो भूषण है ये क्या करता था? विज्ञापन कंपनी में काम करता था भाई साहब। हाँ, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि जूझ कहानी के आधार पर बताएं कि लेखक के दादा किससे डरते थे। यहाँ पे दादा का मतलब क्या है? पिता। तो लेखक के पिता किससे डरते थे? तो ये आपका एक राव साहब था। कौन थे? राव साहब थे, दत्ताजी राव, ठीक है। गांव में एक वरिष्ठ व्यक्ति थे, उसी से डरते थे। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि लेखिका के परिवार के साथ किसका छुपने के लिए जा रहा था, ठीक है। लेखिका के परिवार के साथ किसका परिवार छुपने के लिए जा रहा था? तो ये आपका वानदान का परिवार, ठीक है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा वानदान। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि लेखिका के अनुसार अगली सदी आने तक किसको सम्मान मिलेगा? तो औरतों को सम्मान मिलेगा, इज्जत मिलेगा। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा औरतों का। तो ये जो आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था बच्चों, ये मैंने आपको करवाया, पी वाई क्यू क्वेश्चन था, ठीक है। इससे पहले भी आपका वीडियो अपलोड हो चुका है, आपका कविता सेक्शन का पूरा अपलोड हो चुका है, आपका वितान बुक का अपलोड हो चुका है, आरो बुक का जो आपका लिटरेचर सेक्शन है, गद्य खंड है, वो भी अपलोड हो चुका है, उसे आप लोग देखिए। आपका व्याकरण का तो अपलोड हो चुका है। अभी कुछ देर पहले आपका लेटर का ट्रिक, लेटर किस प्रकार से लिखना है, आप लोगों को दो दो लेटर लिखने को आता है, ठीक है। मतलब दो रहता है अथवा में, तो दो में से दो लिख सकते हैं, कोनो एक भी लिख सकते हैं। मतलब चार क्वेश्चन आता है आपको वहाँ पे देखिए ना, मॉडल पेपर सब्जेक्टिव जो हल किए होंगे, हाँ, तो वहाँ पे देखिएगा दोनों भी लेटर लिख सकते हैं तो एक भी लिख सकते हैं। तो एक लेटर कम से कम लिखिएगा जी तो पाँच नंबर बन जाएगा आपको, फटाक से उठा लीजिएगा, जाइए उस वीडियो को देखिए फटाक से, ठीक है बच्चों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। भाई साहब Hindi Core वालों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, सारा इंग्लिश कोर पे, हम Hindi Core पे लगे हुए हैं आप लोगों की तैयारी में, तो आप लोग भी थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है Class 12 वाले विद्यार्थियों के लिए, जाइए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर के ज्वाइन करिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।